Welcome to my channel Manorama Kaushal kitchen. और आज मैं आप सभी लोगों के लिए खाजा बनाने जा रही हूँ, जिसे आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये खाजा कुछ इस तरह के बने हैं। आप इन्हें कभी भी किसी भी टाइम में बना सकते हैं या फिर किसी त्यौहार में। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कटोरी मैदा। मैदा को मैंने पहले ही छान कर रख लिया है और अब लिया है डालडा घी। इसे मैंने हल्का सा गरम कर लिया है। अब इसे मिक्स करूँगी। एक कटोरी मैदा मैंने और लिया है, साथ में डाला है घी। अब टोटल तीन कटोरी मैदा लिया है और कुछ देर के लिए इसे मिक्स करते हुए हाथों से मैश करूँगी और इसमें मोयन लगाऊँगी। अब मैंने ली है एक कटोरी चीनी, उसी के हिसाब से एक कटोरी पानी चाशनी बनाने के लिए। और अब आप देख सकते हैं कि इसमें मोयन लगकर तैयार है। तो अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक टाइट डो लगाऊंगी। अब घी को मैंने गरम किया है और उसमें डाला है दो चम्मच मैदा और इसे मिक्स कर लूँगी। पाँच मिनट के लिए मैंने चाशनी को मीडियम फ्लेम पर रख दिया था। अब चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है और मैंने डाला है आधा नींबू का रस और फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब मैं इस आटे की तीन बड़ी लोई बनाऊंगी। तीनों लोई हमें बराबर ही कट करनी है। और अब मैं इन्हें पतली रोटी की तरह बेल लूँगी। तो अब आप देख सकते हैं कि ये पूड़ी बेलकर तैयार है और आप देख सकते हैं कि ये इतनी पतली है। अब मैं इस पूड़ी के ऊपर मिक्स किया हुआ मैदा और घी लगाऊँगी और दूसरी पूड़ी इसके ऊपर से इस तरह से डालकर इसके ऊपर से भी मैं इसे लगाऊँगी। आप देख सकते हैं। और अब मैंने तीसरी पूड़ी भी इस पर डाल दी है। अब लगाऊँगी मैदा और घी और हल्का हल्का इसे प्रेस कर दूँगी और इसे हल्का सा बेल दूँगी ताकि पूड़ियाँ चिपक जाएँ। और अब मैं इसका रोल बनाऊँगी। उंगलियों से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसका मैंने रोल बना लिया है और लास्ट में हल्का सा पानी लगाकर इसे चिपकाऊँगी ताकि रोल अच्छी तरह से चिपक जाए। और अब मैं इसके छोटे छोटे पीसेस कट करूँगी इस तरह से। अब आखिरी के कट को मैं इस तरह से चिपका कर इसका भी खाजा बना लूँगी। आप देख सकते हैं कि इसकी लेयर कितनी अच्छी बनी है। और इस तरह से उंगली से इसे प्रेस करूँगी और अब मैं इसे बेलूँगी हल्के हाथों से। तो आप देख सकते हैं मैंने इन्हें इस तरह से बनाया है। सभी खाजा मैंने इसी तरह से बेल कर रख लिए हैं। और चाशनी को मैंने फ्लेम से नीचे उतार लिया है। चाशनी एक तार की चिपचिपी बनकर तैयार है और पैन में लिया है रिफाइंड ऑयल, या फिर आप घी भी ले सकते हैं। फ्लेम को अभी मैंने एक दो मिनट के लिए मीडियम किया है और जितने खाजा इसमें आएंगे मैं डालूंगी तलने के लिए। अब सभी खाजा डालने के बाद मैंने फ्लेम को स्लो कर दिया है।
और दो तीन मिनट के बाद मैंने इन्हें पलट दिया है। अब लगभग तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि इनका कलर एक तरफ से चेंज हो गया है। तो अब मैंने इन्हें दूसरी तरफ पलट दिया है और लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसी तरह से मैं इन्हें फ्राई कर लूँगी। अब आप देख सकते हैं ये खाजा तलकर तैयार हैं। तो अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। तो मैंने इन्हें इस जाली वाली छलनी में निकाल लिया है और उसी तरह से मैं और भी खाजा डालूँगी तलने के लिए। अब तले हुए खाजा मैं इस चाशनी में लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए डालूँगी। खाजा डालने के बाद लगभग एक या डेढ़ मिनट के बाद मैं इन्हें दूसरी तरफ पलट दूंगी ताकि चाशनी इसमें अच्छी तरह से सोख कर ले। और अब मैं इन्हें निकालूंगी इस प्लेट में। तो सभी खाजा मैंने इसी तरह से चाशनी से निकाल लिए हैं। डेढ़ से दो मिनट के बाद और अब मैं इन खाजा को भी दूसरी तरफ पलट दूंगी। खाजा को हमें स्लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। इससे आपके खाजा बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनेंगे। अब इन्हें दूसरी तरफ चाशनी में पलट दूंगी। चाशनी में हमें बहुत ज़्यादा देर तक इन्हें नहीं डालना है, लगभग डेढ़ या दो मिनट के बाद इसे निकाल लेना है। तो अब आप देख सकते हैं कि सभी खाजा मैंने बनाकर रख लिए हैं। ये खाजा खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बनाने में आसान। और आप देख सकते हैं कि बनने के बाद ये खाजा कैसे बने हैं। आप भी इस रेसिपी को एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो आप सभी लोगों के लिए खाजा बनकर तैयार हैं। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल।